इस वीडियो के मादन से मैं कॉंपी टूट्स के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसका सौर्ट प्रॉम स्री यो होता है यह मोडिफाई तुल बार के अंदर आता है चलिए इसे समझने के लिए मैं आटो कैट अप्लिकेशन के तरफ चलता हूँ मैं सबसे पर एक सिंपल लाइन ड्रॉप करता हूं मैंने क्लिक यहां किया फर्स्ट पॉइंट लाइन का और सेकेंड पॉइंट अब यहां पर यह स्ट्रेट लाइन सो कर रहा है यह जिरो डिरी यह 90 डिरी और इसके बीच कोई लाइन यहां पर यह नहीं आ रहा है तो यह ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि यहां और को ओन है तो मैं यहां सेकेंड पॉइंट को प्लिक करता हूं मैरा लाइन यह ड्रॉप हो चुका है मैं इस लाइन को कॉंपी करूंगा एक पार्टिक्लर डिस्टेंस पे चाहिए मैंने कॉंपी कमाड़ यहां से सेलेक्ट किया आपको यहां करसर को लेज जाकर लेफ्ट क्लिक करने के बाद ऑब्जेक्ट करने हैं लेफ्ट क्लिक से ही क्लिक्र पार्ण पे एइस पेसिफाइब बेस प्वाइंटі आपको एक बेस प्वाइंD kisses करना है यहां से उसको कोफी करना है मैं यहां इसप Every सब्सक्राइल करता हूं मैं यहां मैंने कर दिया एप यहां यहां तो सिम्पल से की दिए या फिर यहां डिस्टेंस आप को एंटर करना होगा बजय मंध लिया दे मैंने तेने टिर किया को यह टेन यूनिट पर मेरा एक लाइन होचुका है मैं यह औव्यक्त मेरा कॉपिय और यह मैंने किया मैं इसे यहां देख सकता हूं दाइमेंशन से चेक करूंगा इसे आप देख सकते हैं यहां यह टेनीव मुट्शोग कर रहा है ठीक इसे तरह से कमपलेंट सब्जेक्ट ही हो सकता है चलिए इसे थोड़ा सा क्या थोड़ा सा कमप्लेक्स आप्पर एक्जांपल मैं एक क्याँ इस लेता हूं मैं यहां एक सब्सक्राइब देख से कि अब इसे में का प्रविक करूंगा मैंने लिए यहां से यहां से लंसे से क्लिप किया इंटर क्या अब यहां से मैं 10 units लेता हूँ, आप कोई भी unit ले सकते हैं, फिलाल मैं यहां 10 units नहीं ले रहा हूँ, मैंने 10 units लिया, इंटर, मेरा कॉंपी आ चुका है, इस साइट से मेजर करना होगा, अगर इस साइट से मेजर करना है, तो इस ऐसे मैं दिखाता हूं इसे करके, क्यां यहां से, मैं इसके फिर्स्ट लोगा, आप दिज सकते हैं, यहां तेना जया, अथेक अब it, यह लास्ट से भी लास्ट डैमेंशन लेसकते हैं, मिट इससे भी मिड ले सकते हैं इससे कोई फर्ट नहीं पड़ता है कि इसका मांता कि डाइमेंशन से भी रहेगा कि डाइमेंशन में चेजर नहीं आएंगे लेकिन दो एकवार पॉइंट पर एकवार पोजीशन पर वो डाइमेंशन लेनी होगी तो यह तो एक option था जिसमें मैंने length डाला और वहाँ वो पॉपी हो गया अब माल लिया जाया हमको कई एक जगा एक object को पॉपी करनी है और एक particular length पर करनी है तो उसे कैसे करेंगे चलिए देखते हैं उसे कैसे करते हैं सपोज मैं पहला ही एक्जाम पर लेता हूं यह लाइन को मुझे 10 मिटर पर बारा लाइन क्रिएट कर दी है तो सपोज मैंने फिर से कॉपी कमांड लिया कि यूँँ लेप क्लिक कर चांच मैंने 15 MA से सेवलेक किया इफ़क पनार लिए अब मैं आएए का यूज कर सैट है यहा इन ऐस अलुद यह आया हुआ है यूवा जिसको करने के लिए या करो नहीं तो इसको सेलेक्ट करने के लिए यहां पर मैं यह टाइप करूगा इसको कोई फार्थ नहीं परता कि आप टैप कर रहा हो या स्मॉल तो मैं यहां सिंपल सा यह करता हूं इंटर कि अब यह कह रहा है कितना नंबर और आपको चाहिए मन लिया जाए मैं यहां से 12 जो मेरा रिक्वार्मेंट है 12 अब आप चाहें तो सेकेंड पॉइंट दे सकते हैं तो सेकेंड पॉइंट देने के लिए आप यहां मैंने 10 दे दिया आप दे सकते हैं मैंने डिस्टेंस दे दिया सेकेंड पॉइंट मैं इसे मिर्यार कर लेता हूँ यह 10 मीटर दूसरा मैं हुई ही एक दूसरा में गर करके पपपप 10 मीटर हर एक 10 मीटर पर एक लाइन यह आ चुका है वान टू थीट फॉर फाइव शीक्स तेवेन एट नाइट अटेन एलेवन और यह वाला तो मतलब है यह तुएव्ट राइन का एरें हो चुका है है Airstans किस और इसी तरह से आप चाहेंगे तो इस रेक्ट एंग shades को भी कर सकते हैं मैं रेक्टेंगे को कर के कि आप किया है आइक लेप लिज से हिंटर पर प्रिजब कर रहा हूं हैस Christ को स्लेक्ट करने के पार अब मैं फिर से एरे लूँगा ए यहां से मैंने 12 लिया इंटर अब यहां मैं 10 देदू का फिर से 10 क्या है या तो आप कोई भी डिस्टेंस काइब कर सकते हैं जो कि उसका डिस्टेंस होगा मैंने यहां के इंटर किया जब मैं यहां इसे मेजर करूंगा मेजर करने करें डाइमेंशन मैंने सेलेक्क किया मेजर इसका मैंने फर्स्ट लायन लिया तो इसका मैं फर्स्ट से लियुकर लिए और इसे मैं में है मेजर कर लेता हूं यहांय दश्वकर उनीट है अब मैं copy tools के अंदर fit option के बारे में बताने जारा हूँ कि उसका use हम कैसे करते हैं इसके लिए सबसे पहले मैं एक rectangle create करता हूँ rectangle create करने के लिए मैं rectangle command पर मैंने left click किया rectangle tool पर left click मैं कर रहा हूँ कि इस प्रस्ट कॉर्णर मैंने फस्ट कॉर्णर माउस के मदद से क्लिक किया फिर सेकेंड कॉर्णर मैंने सेलेक्टिं किया और आपने सकते हैं एक rectangle मैंने सामने हैं इसे फिलहाल हर और लाइन सेगिमेंट को मैं अलग-अलग करूंगा हर लाइन सेगिमेंट के फ्लोट से मैंने अलग-अलग किया मुझे यहा डिस्टेंस नहीं मालूं कि इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में डिस्टेंस कितने हैं अब मुझे इसके अंदर इसके अंदर आठ लाइन ने ड्रॉव करने हैं जो कि इसका कॉपी हो इस लाइन का कॉपी तो इसके लिए मैं कॉपी कमांड लेता हूं मैं इस अबजेक्ट को सेलेक करूंगा जिसको मुझे कॉपी करने हैं मैं इंटर करता हूं बेज पॉइंट के लिए जिस पॉइंट को हम बेज लेना हैं वहां जाकर मैं लेफ्क करूंगा माउस का मैंने लेफ्क क्लिक किया सेकेंड पॉइंट के लिए सेकेंड पॉइंट नहीं क्लिक करके मैं एरे कमांड लूँगा जो कि आप यहां देख सकते हैं इसके लिए मैं मैं एरे के लिए ए टाइप किया यह कैटल या स्मॉल यह से कोई मतलब नहीं होता है वो यह एरे के लिए ही लेगा तो मैंने इंटर कर दिया अब एरे कमांड के लिए इंकर्स नंबर ऑफ आइटम्स को है अब आइटम्स मुझे देना है इसके अंदर मुझे आठ आइटम्स चाहिए जिसमें दो आइटम मेरा यह है तो एरे के लिए मेरा टोटल मैंने तीन आइटम्स मैं डालूंगा अब जो है यहां इसे केंड पॉइंट करने के लिए कर रहा है मैं यहां सेकेंड पॉइंट यहां पर भी क्लिक करूं वह दोनों लाइन के बीच जो है दो आइटम्स के बीच में इस्टेज डेसाइड करेंगा लेकिन मुझे ऐसा नहीं करना है मुझे आप देख सकते हैं यहां फिट है मुझे यह फिट वाले उप्शन को लेना है तो फिट के लिए मैंने एट किया एट इन्टर आप देख सकते हैं यह आ चुका है फिट कमान में मैं अंदर आ चुका हूँ आप इस लाइन के अंदर इसको फिध होना है इसे 117 के अंदर इसको फिंट होना है वहां पर इसको क्लिक करनी होगि मेरा फॉर्स सथौईप को मैंने मनलब की हैर फॉर्स सथ conauen के लिए मैं है इसके रैटेंगिल के लास्ट को सलेकप कर लेता हूं और यहां पर मैं क्लिक कर दोगा है कि यह सी बटन से आप बाहर आ सकते हैं आप देख सकते हैं जो मैंने एरे कमांड में लाइन लिया ठीक इसको इसके बीचो बीच आ चुका है मैंने तीन लाइन लिया था तो तीन लाइन में पहला लाइन इधर है और दूसरा लाइन इधर है आप इसको काउंट कर सकते हैं बीच में वान टू थीरी फोर फाइल शीक सेवन एक लाइन आ चुके हैं यहा लाइन भी हो सकते हैं रेक्टेंगिल भी हो सकते हैं या कोई डोई भी हो सकता है इसके अंदर तो इस हिसाब से में Fit कमांड कर यूज करके अपने मन चाहा डिस्टेंस पर कोई बी ओच्ट, 2D ऑपझेक्ट द्ध। को मैं fix कर सकता हूँ आशा करता हूँ कि ये copy command copy tools आपको समझ में आगे आपको थेंक्यू